कि आपका नाश सुनिश्चित होगा। बिहार की जनता भी तैयार बैठी है आपके मुंह में कालिख लगाने के लिए। मुंह दिखाने के लायक नहीं रहिएगा। कि संतानों के आस्था पर चोट करते हैं, कभी रामचरितमानस पर, कभी उनके संतों को डराते हैं। चोर दरवाजा से आकर के बैठे हैं सत्ता में। जनादेश मिला है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। विधानसभा को भंग कर करके चलिए, चुनाव लड़िए और जनादेश लेके आइए, तब अकड़ दिखाइए। तुष्टिकरण की राजनीति में वोट के लोभ में अपने ही संस्कार को छोड़ रहे हैं ये लोग। धिक्कार है इसे लोगों पर।
बागेश्वर धाम के बाबा धीरेन्द्र शास्त्री के बिहार आने से पहले ही उनको लेकर के सियासी घमासान शुरू हो चुका है। बता दें कि राजद की तरफ से धीरेन्द्र शास्त्री के बिहार आने का विरोध किया जा रहा है, तो वहीं BJP की तरफ से धीरेन्द्र शास्त्री को समर्थन दिया जा रहा है। इसी क्रम में भाजपा के नेता और बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष Vijay Kumar Sinha ने राजद पर करारा हमला बोला है। दरअसल उन्होंने कहा है कि यह लोग सत्य सनातन के संतानों पर चोट करते हैं, कभी उनके संतों को डराते हैं तो कभी बेतुका बयान देते हैं। आपको खुला चुनौती है कि आपका नाश सुनिश्चित है। बिहार की जनता तैयार बैठी है आपके मुंह में कालिख लगाने के लिए। मुंह दिखाने के लायक नहीं रहिएगा। जिस जिसने बिहार के संतों का अपमान किया है उसका अपमान बिहार की जनता करेगी। साथ ही आगे उन्होंने कहा कि बिहार की जनता ऐसे लोगों का बहिष्कार भी करेगी। राजद पर हमला करते हुए उन्होंने कहा कि खुद चोर दरवाजे से आकर सत्ता में बैठ गए हैं और जनादेश तो देश के प्रधानमंत्री को मिला था, लेकिन यह लोग नौटंकी कर रहे हैं। अगर हिम्मत है तो विधानसभा को भंग करके चुनाव करवाइए, फिर जनादेश लेकर आइए, तब अकड़ दिखाइए। इस तरह से बिहार को लज्जित और कलंकित नहीं करिए। आगे विजय कुमार चौधरी ने कहा कि सत्य सनातन के संतानों का सम्मान करिए और उनके संतों का सम्मान करिए। ये लोग तुष्टिकरण की राजनीति और वोट के चक्कर में अपने ही संस्कार को छोड़ रहे हैं। तो इस तरह से आपको बता दें कि यह सब उन्होंने राष्ट्रीय जनता दल को लेकर कहा। तो एक बार आपको सुनिए और क्या कुछ कह रहे हैं Vijay Kumar Sinha.
जिम्मेदारी नहीं है। और बिहार में सत्य सनातन के संतानों के आस्था पर चोट करते हैं, कभी रामचरितमानस पर, कभी उनके संतों को डराते हैं। तो हिम्मत है और खुला चुनौती है कि आपका नाश सुनिश्चित होगा। बिहार की जनता भी तैयार बैठी है आपके मुंह में कालिख लगाने के लिए। मुंह दिखाने के लायक नहीं रहिएगा। जिस जिसने बिहार की धरती पर संतों का अपमान किया है उसका अपमान बिहार की जनता करेगी। ऐसे लोगों का बहिष्कार भी करेगा। चोर दरवाजा से आकर के बैठे हैं सत्ता में। जनादेश मिला है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को और नौटंकी कर रहे हैं। हिम्मत, विधानसभा को भंग कर करके चलिए, चुनाव लड़िए और जनादेश लेके आइए, तब अकड़ दिखाइए। इस तरह से बिहार को मत लज्जित और कलंकित करिए।
सत्य सनातन के संतानों का सम्मान कीजिए और उनके संतों का सम्मान कीजिए। दूसरे धर्म के प्रति बोलने का हिम्मत नहीं है। तुष्टिकरण की राजनीति में, वोट के लोभ में अपने ही संस्कार को छोड़ रहे हैं ये लोग। धिक्कार है इसे लोगों पर।